नमस्कार, मैं संजय कुमार। KendriyaVidyalayaSangathan में ऑफिसर कैडर, Teacher, प्रिंसिपल की ढेरों रिक्तियां आई हैं नॉन टीचिंग स्टाफ की। तो फिनांस ऑफिसर की एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ मिलने आपको जा रही है। जिन लोगों को केवी में फिनांस ऑफिसर बनना है तो इस मौके का फ़ायदा उठाइए। और अप्लाई के लिए ऑनलाइन चालू हो चुका है, यानी 5 दिसंबर 2020, 2022 से ऑनलाइन अप्लाई चालू है। लास्ट डेट है 26 दिसंबर 2022 तक आप करेंगे अप्लाई। रिटन टेस्ट का अभी कोई सूचना नहीं है, जल्दी ही इसकी सूचना आएगी। फिनांस ऑफिसर के अंदर टोटल 6 सीट हैं, 6 अनरिजर्व 4, ओबीसी 1, एससी 1 और ओएच सब 0। बहुत बड़ा मौका केवी आपको देने जा रहा है। अब इसके लिए हम देखते हैं कि क्या है इसके बेनिफिट्स। तो आपको लेवल 7 की सैलरी मिलेगी 44,900 टू 1,42,400, मतलब पे मैट्रिक्स 7 का होगा। मिनिमम आपका उम्र 35 इयर्स, मैक्सिमम की इसमें बात नहीं की गई है। Qualification BCom with 50% marks aggregate at least 4 year post qualified experience in the audit and account work. BCom हो और 4 साल के आपके पास अनुभव हो किसी सीए के यहाँ रह के या जहाँ भी। उसके बाद एमकॉम विथ 50% मार्क्स, या अगर ये नहीं तो ये, और 3 साल का आपको ऑडिट का एक्सपीरियंस, तो एमकॉम वाले को 1 साल का फायदा है। या CA inter, ICWA inter, MBA finance, PGDM finance, 2 year full time और 3 ईयर पार्ट टाइम एक्सपीरियंस अगर किन्हीं के पास है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। CA inter, ICWA inter, MBA finance, post graduate diploma in management finance, 2 years full time, 3 years part time की डिग्री है, या 2 year post qualify experience in the audit and account work है, आप एलिजिबल है। नॉलेज फॉर कंप्यूटर एप्लीकेशन। उसके बाद इसमें StraightforwardClasses इसके ऊपर एक नियमित क्रैश कोर्स लाएगी, जिसके कॉमन सिलेबस हैं बहुत, उसके ऊपर आपको पढ़ाया जाएगा, स्टडी मटेरियल दिया जाएगा, आप मॉक टेस्ट कराए जाएंगे। हम लोगों का एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि Education से जुड़ी हुई चीज़ें, और आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में आ रहे हैं तो आपके क्वेश्चंस के मॉडल पैटर्न सब अलग होंगे। ये सारी चीज़ों पर बृहद क्लास की व्यवस्था स्ट्रेट फॉरवर्ड ने की है। इसलिए दिए हुए नंबर पर संपर्क करें और जल्दी से जल्दी एडमिशन लें। नंबर पर मिस्टर मनीष कुमार मिलेंगे, उनसे बात करें। और ऐप बेस्ड क्लास है जिसमें आप हिंदुस्तान में कहीं भी रह के इस क्लास का आनंद ले सकते हैं। जय हिंद।